Hello friends, subscribe to my channel High Skills and also press on the bell icon to watch my latest informative videos.
Hello friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं quality engineerinterviewtopics के बारे में कि एक गुड qualityengineer को कौन-कौन से टॉपिक्स के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। तो अगर आप भी क्वालिटी डिपार्टमेंट में वर्क कर रहे हैं और एज ए qualityengineer अपनी जॉब को स्विच करना चाहते हैं और अपने आप को प्रिपेयर करना चाहते हैं इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो को स्किप ना करें। तो फ्रेंड्स, जब भी आप किसी कंपनी में जॉब की इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो वहाँ पे जो इंटरव्यूअर होता है, जो आपकी इंटरव्यू लेता है, वो आपके सीवी के ऊपर जो भी आपने रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को मेंशन किया होता है उन्हीं के अकॉर्डिंग आपसे क्वेश्चन पुट करता है। डिपेंड करता है कि आप कौन सी स्टेज पे वर्क कर रहे हो। अगर आप इनकमिंग स्टेज पे वर्क कर रहे हो तो वो आपसे इनकमिंग के रिलेटेड ही क्वेश्चन पुट करेगा। अगर आप इन प्रोसेस स्टेज पे वर्क कर रहे हो तो वो आपसे इन प्रोसेस के रिलेटेड क्वेश्चन पुट करेगा। अगर आप पीडीआई स्टेज पे वर्क कर रहे हो तो वो आपसे पीडीआई के रिलेटेड क्वेश्चन पुट करेगा। अगर आप स्टैंडर्ड रूम में वर्क कर रहे हैं तो वो आपसे स्टैंडर्ड रूम के रिलेटेड क्वेश्चन जो है पूछेगा। तो बेसिकली जो इंटरव्यू के क्वेश्चंस होंगे वो डिपेंड करेगा कि आप कौन सी स्टेज पे वर्क कर रहे हैं या आपकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपने सीवी में क्या मेंशन कर रखी हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि as a qualityengineer interview को क्रैक करने के लिए आपको कौन-कौन से टॉपिक्स के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, जब भी आप किसी कंपनी में इंटरव्यू देने जाओगे तो इंटरव्यूअर जो है आपसे सबसे पहले क्वेश्चन पुट कर सकता है कि qualitycontrol और qualityassurance के बीच में क्या डिफरेंस होता है, उन दोनों के बीच में डिफरेंस को बताएं और उन्हें प्रॉपरली डिफाइन करें। उसके बाद वो पूछ सकता है कि वेरिफिकेशन और वैलिडेशन में क्या डिफरेंस होता है, उसको प्रॉपरली एक्सप्लेन करें। तो फ्रेंड्स, उसके बाद इंटरव्यूअर जो है वो आपसे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पूछ सकता है कि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स क्वालिटी में कौन-कौन से यूज़ होते हैं, जैसे vernier caliper, micrometer, height gauge, जो भी आपको पता है उनके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए, उनके यूज़ एंड एप्लीकेशन के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। आपसे वो उसके लीस्ट काउंट के बारे में भी पूछ सकता है। उसके बाद वो आपसे उसके पार्ट्स के बारे में पूछ सकता है। ये भी हो सकता है आपके सामने कोई पार्ट रख देगा, उसे बोलेगा कि इसको किस इंस्ट्रूमेंट से हम चेक कर सकते हैं। तो आपको मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में भी प्रॉपरली नॉलेज होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, उसके बाद आपको जी डी एन टी के बारे में पूछ सकता है, ज्योमेट्रिक डिमेंशनिंग एंड टॉलरेंसिंग के बारे में, उसके सिंबल्स के बारे में पूछ सकता है।
इसलिए आपको जी डी एन टी के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए और साथ ही में आपको ड्राइंग भी रीड करनी आनी चाहिए। ड्राइंग के ऊपर जो सिंबल्स दिए होते हैं, सिंबल्स के बारे में भी आपको प्रॉपर वे में नॉलेज होनी चाहिए और ड्राइंग को देख के आप पार्ट को कैसे चेक करते हैं उसके बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए। इंटरव्यूअर जो है वो आपको एक पार्ट भी ऑफ़र कर सकता है और बोलेगा कि इस पार्ट की एक ड्राइंग को ड्रा करके दिखाओ, तो इसलिए आपको ड्राइंग को रीड करने की एक स्ट्रॉन्ग नॉलेज होनी चाहिए। उसके अलावा आप जिस इंडस्ट्री में वर्क कर रहे हैं वहाँ के क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए, उनके क्लोज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आप किसी ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में वर्क कर रहे हैं तो वहाँ का जो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम होता है I A T F one six nine four nine, उसके बारे में आपको प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए कि इसके क्लोजेस क्या-क्या हैं, वो आपको क्लोजेस के बारे में पूछ सकता है। उसके बाद इंटरव्यूअर जो है वो आपसे सेवन क्यू सी टूल्स के बारे में पूछ सकता है कि सेवन क्यू सी टूल्स जो हैं वो कौन-कौन से होते हैं, या फिर आपको ये भी पूछ सकता है कि सेवन क्यू सी टूल्स में से किसी एक टूल के बारे में प्रॉपरली एक्सप्लेन करें, तो आपको सेवन क्यू सी टूल्स के बारे में भी नॉलेज होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इंटरव्यूअर जो है वो आपसे फाइव कोर टूल जो कि I A T F one six nine four nine के फाइव कोर टूल हैं उनके बारे में भी आपको क्वेश्चन पुट कर सकता है। तो आपको हर एक टूल के बारे में नॉलेज होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे वो ए पी क्यू पी हो, चाहे वो पी पैप हो, चाहे वो एफ एम ई ए हो, चाहे वो एस पी सी हो, चाहे वो एम एस ए हो। तो आपको हर एक सिंगल कोर टूल के बारे में नॉलेज होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि वो आपसे एस पी सी के बारे में पूछ सकता है कि एस पी सी में सी पी सी पी के और पी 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 के को कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसको एक्सप्लेन करें। या फिर एम एस ए में पूछ सकता है कि गेज आर एंड आर क्या होता है और एन डी सी क्या होता है। पी पैप में आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में पूछ सकता है कि कितने टाइप के डॉक्यूमेंट्स होते हैं और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होते हैं। एफ एम ई ए में आपसे पूछ सकता है कि एक्शन प्रायोरिटी को कैसे कैलकुलेट करते हैं और लास्ट में ए पी क्यू पी के बारे में भी कोई क्वेश्चन पुट कर सकता है। उसके बाद इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है कि आपने कौन-कौन सी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस में वर्क किया है, जैसे कि press working, welding, machining, casting, forging. तो इन सब मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। इनके पैरामीटर्स क्या-क्या होते हैं, उनके पैरामीटर्स को कैसे वैलिडेट किया जाता है। उसके बाद इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है कि आपने अपनी प्रीवियस कंपनी में क्या-क्या काइजन्स किए हैं और कितने काइजन्स किए हैं और काइजन करके अपने कंपनी को क्या-क्या बेनिफिट्स दिए हैं। तो आपको काइजन के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए।
इसके अलावा इंटरव्यूअर जो है वो आपसे पोका योके के बारे में भी पूछ सकता है कि पोका योके क्या होता है, आपने अपनी प्रीवियस कंपनी में कितने पोका योके किए हैं और पोका योके डिवाइसेस कितने टाइप की होती हैं। तो पोका योके के रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपसे पुट कर सकता है, तो इसलिए आपको पोका योके के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा इंटरव्यूअर जो है वो आपसे प्रॉब्लम सॉल्विंग के रिलेटेड क्वेश्चन पुट कर सकता है कि अगर आपके इन हाउस में कोई क्वालिटी के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आती है या कस्टमर से कोई कंप्लेंट आती है तो आप उसको कैसे हैंडल करते हो। तो इसलिए आपको एट डी मेथडोलॉजी के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, कापा यानी कि corrective action and preventive action के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, वाई वाई एनालिसिस के बारे में नॉलेज होनी चाहिए और रूट कॉज एनालिसिस कैसे करते हैं उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा आपको वर्क इंस्ट्रक्शंस, क्वालिटी अलर्ट और वन पॉइंट लेसन्स के बारे में नॉलेज होनी चाहिए और इसको कैसे प्रिपेयर करते हैं इसके बारे में भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा इंटरव्यूअर जो है वो आपसे कैलिब्रेशन के रिलेटेड क्वेश्चन पुट कर सकता है कि आप अपने इंस्ट्रूमेंट को कैसे कैलिब्रेट करते हैं, आप कौन सा स्टैंडर्ड यूज़ करते हैं अपने इंस्ट्रूमेंट को कैलिब्रेट करने के लिए, हिस्ट्री कार्ड को कैसे प्रिपेयर करते हैं। इसके अलावा इंटरव्यूअर जो है वो आपसे मेटलर्जिकल टेस्ट के बारे में पूछ सकता है कि आपने कौन-कौन से मेटलर्जिकल टेस्ट परफॉर्म किए हैं, जैसे कि हार्डनेस टेस्ट हो गया, केस डेप्थ टेस्ट हो गया, टेंसाइल टेस्ट हो गया या पेनिट्रेशन टेस्ट हो गया। तो इन टेस्ट को कैसे परफॉर्म करते हैं, इनकी क्या फ्रिक्वेंसी है। इसके अलावा इंटरव्यूअर जो है वो आपसे प्रोडक्ट के लेआउट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पुट कर सकता है कि प्रोडक्ट लेआउट क्या होता है, प्रोडक्ट लेआउट में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, इसका आप प्लान कैसे प्रिपेयर करते हैं। तो आपसे लेआउट के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन पुट कर सकता है, तो इसलिए आपको प्रोडक्ट लेआउट के बारे में भी कम्प्लीटली नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा इंटरव्यूअर जो है वो आपसे सैम्पलिंग प्लान के बारे में पूछ सकता है, तो इसलिए आपको सैम्पलिंग प्लान के बारे में भी नॉलेज होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, जो इंटरव्यूअर है वो आपसे कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी के बारे में भी पूछ सकता है कि कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी क्या होती है, आप अपने कंपनी की कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी को रिड्यूस करने के लिए क्या-क्या एक्शंस लेते हैं। इंटरव्यूअर आपसे ये भी पूछ सकता है कि आप अपने सप्लायर की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, अगर कोई भी सप्लायर से आपको प्रॉब्लम आती है तो आप उसकी ऑडिट कैसे करते हैं, सप्लायर के क्वालिटी इश्यूज़ का एनालिसिस कैसे करते हैं और एनालिसिस करने के बाद आप एक्शन कैसे लेते हैं। इसलिए आपको सप्लायर की ऑडिट के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए। इंटरव्यूअर जो है वो आपसे टीपीएम के बारे में भी पूछ सकता है कि टीपीएम क्या होता है, टीपीएम के कितने पिलर्स होते हैं, तो बेसिक आपको टीपीएम के बारे में सिर्फ बेसिक ही पूछेगा वो। उसके बाद आपको टीक्यूएम यानी कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के बारे में भी पूछ सकता है। उसके बाद इंटरव्यूअर जो है वो आपसे पूछ सकता है कि ऑडिट क्या होती है, ऑडिट की टाइप्स कौन-कौन सी होती हैं, जैसे कि first party audit, second party audit, third party audit, तो उनको एक्सप्लेन करने के बारे में बोल सकता है। तो आपको ऑडिट और टाइप्स ऑफ ऑडिट्स के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा इंटरव्यूअर आपसे क्वालिटी सर्कल के बारे में भी पूछ सकता है कि आपने आज तक किसी क्वालिटी सर्कल में पार्टिसिपेट किया है या नहीं किया है, अगर पार्टिसिपेट किया है तो आपकी क्या परफॉर्मेंस रही है, आपने क्या अचीवमेंट की है वहाँ पे। इसके अलावा आपको सिक्स सिग्मा और लीन मैन्युफैक्चरिंग के बारे में नॉलेज होनी चाहिए या फिर लीन सिक्स सिग्मा के बारे में भी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। इंटरव्यूअर जो है वो आपसे सिक्स सिग्मा के रिलेटेड या लीन सिक्स सिग्मा या लीन मैन्युफैक्चरिंग के रिलेटेड किसी भी टाइप के क्वेश्चन जो है वो पुट कर सकता है। साथ में ही आपको कंप्यूटर के बारे में बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, जैसे कि M S Excel, M S PowerPoint, M S Word, AutoCAD और जीमेल, इन सब के बारे में आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि इन सब के बिना आप आज के टाइम में क्वालिटी डिपार्टमेंट में as a quality engineer work नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप इन सब टॉपिक्स को रीड करके और इन पे प्रैक्टिस करके अपने आप को as a quality engineer interview के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा।